Hello everyone, welcome to our channel EduCS Physics. To subscribe our channel, press the subscribe button and bell icon to get fast notifications and also like and share our videos. Thank you so much.
Hello friends, welcome to our channel. आज हम बात करेंगे मॉड्यूलन या मॉड्यूलेशन के बारे में। इससे पहले हमने संचार तंत्र के बारे में भी डिस्कस किया था और विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में भी पढ़ा था। तो आज हम मॉड्यूलन या मॉड्यूलेशन के बारे में बात करेंगे। आप इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको ये टॉपिक पूरी तरह से क्लियर हो जाए, क्योंकि हम इसमें मॉड्यूलन क्या होता है, मॉड्यूलन की आवश्यकता क्यों पड़ती है और मॉड्यूलन किस प्रकार से किया जाता है, मॉड्यूलन के कितने प्रकार होते हैं। क्लियर है? तो आज बात करते हैं मॉड्यूलन के बारे में। तो देखिए, मॉड्यूलन या मॉड्यूलेशन, पहले तो मैं बता दूं मॉड्यूलन या मॉड्यूलेशन होता क्या है। मॉड्यूलन या मॉड्यूलेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम निम्न आवृत्ति के सिग्नल को उच्च आवृत्ति के सिग्नल में बदलते हैं। मतलब हमारे पास कोई सिग्नल है, वो निम्न आवृत्ति का है, हमें उसको काफ़ी दूरी तक भेजना है, तो किस प्रकार से भेजा जाता है उसी को ही हम बोलते हैं मॉड्यूलन। तो देखिए, मॉड्यूलेशन एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत निम्न आवृत्ति स्तर के सिग्नल को अधिक दूरी तक भेजने के लिए इसे उच्च आवृत्ति के सिग्नल के साथ अध्यारोपित करके भेजा जाता है। अध्यारोपित क्या होता है कि जैसे मान लीजिए ये एक सिग्नल है, इसके ऊपर कोई दूसरा सिग्नल रख दिया जाता है और फिर आगे भेजा जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, अध्यारोपण बोलते हैं। अध्यारोपित करके भेजा जाता है। इसके लिए आपको एक अच्छा सा और फनी उदाहरण बताता हूँ। जैसे आपने कभी कभार रेलवे स्टेशन पर देखा होगा कि जो गांव के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, अपने बच्चों को ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाकों में क्या होता है, बच्चे पैदल नहीं चल सकते, तो वो क्या करते हैं, अपने बच्चों को कंधों पर बिठा लेते हैं और फिर आगे चलते हैं। तो उसे हम मॉड्यूलेशन बोल सकते हैं, मतलब सॉरी अध्यारोपण बोल सकते हैं। तो देखिए, अध्यारोपण करके भेजा जाता है। निम्न आवृत्ति की अध्यारोपित की जाने वाली तरंगों को मॉड्यूलेटिंग तरंगे, निम्न आवृत्ति की जो तरंगे उसको हम क्या बोलते हैं, मॉड्यूलेटिंग तरंगे। उच्च आवृत्ति की तरंगों को वाहक तरंगे तथा मॉड्यूलन से प्राप्त परिणामी तरंगों को मॉड्यूलित तरंगे कहते हैं। तो इससे जो तरंगे प्राप्त होती है उसको हम क्या बोलते हैं, मॉड्यूलित तरंगे कहते हैं। अब देखिए, वाहक तरंगे दो प्रकार की होती हैं। वो दो प्रकार कौन कौन से हैं देखिए वाहक तरंगों के। पहला तो है सतत ज्यावक्रीय तरंगे। सतत ज्यावक्रीय का मतलब जो जिसका ग्राफ साइन के जैसा हो, साइन थीटा के जैसा, तो कुछ इस तरह से होता है। ज्यावक्रीय तरंगों को निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। तो वह समीकरण क्या होगी? C T is equals to A naught sine omega T plus phi. यहाँ पर ए नॉट क्या है? आयाम है, एम्पलीफिकेशन है। ओमेगा कोणीय आवृत्ति और टी है टाइम और फाई है कलांतर, या इसको कला कोण भी बोला जाता है। उपरोक्त ग्राफ को कला कोण शून्य मानकर प्रदर्शित किया गया है। जो ऊपर वाला जो हमारा ग्राफ है उसको शून्य मानकर प्रदर्शित किया गया है। इसके बाद में दूसरी है स्पंदी तरंगे। कौन सी है? स्पंदी तरंगे। स्पंदी तरंगों में क्या होता है, जो तरंगे हैं वो एकाएक अधिकतम और एकाएक न्यूनतम हो जाती है। तो इस प्रकार की तरंगों को हम क्या बोलते हैं? स्पंदी तरंगे। तो देखिए ये इसका ग्राफ कुछ इस तरह से आता है स्पंदी तरंगों का। तो ये तो हो गया इसका स्पंदी आयाम, ये स्पंद काल। तो ये तरंगे क्या कहलाती है? स्पंदी तरंगे। तो वाहक तरंगे कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कौन कौन सी? सतत ज्यावक्रीय तरंगे और स्पंदी तरंगे। अब बात करते हैं तरंगों का मॉड्यूलेशन कितने प्रकार का होता है। तो तरंगों का मॉड्यूलेशन आपके सामने दिख रहा है, तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा? आयाम मॉड्यूलन, आवृत्ति मॉड्यूलन और कला मॉड्यूलन। अब हम इन तीनों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए आगे, पहला है आयाम मॉड्यूलन। आयाम मॉड्यूलन क्या होता है कि जिसमें तरंगों का आयाम है वो मॉड्यूलन तरंग के तात्क्षणिक मान के परिवर्तन के साथ बदल दिया जाता है, कुछ इस तरह से। मॉड्यूलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंग का आयाम मॉड्यूलक तरंग के तात्क्षणिक मान द्वारा परिवर्तित किया जाता है और अन्य दो प्राचल आवृत्ति तथा कला अपरिवर्तित रहते हैं, आयाम मॉड्यूलन कहलाता है। कहने का मतलब यह है कि जो वाहक तरंगे हैं उनका आयाम मॉड्यूलक संकेत के अनुसार बदला जाता है। देखिए यहाँ पर नीचे आपको डायग्राम दिख रहे हैं तीन, इसके अकॉर्डिंग ध्यान से समझना, ये हमारी वाहक तरंगे हैं जिसको हमें भेजना है आगे, जिसके आयाम कुछ इस तरह से हैं। क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं? वाहक तरंग। अब ये है हमारे पास मॉड्यूलक तरंग। इसकी आवृत्ति तो कैसी है? कम है, निम्न आवृत्ति की तरंग है। और ये मॉड्यूलक तरंग है, इसकी आवृत्ति कैसी है? उच्च आवृत्ति है। तो हमें क्या करना है, इस तरंग को इस पर अध्यारोपित करते हैं तो ये तरंग कुछ इस तरह से हो जाती है। देखिए अब इस वाली तरंग के आयाम इसके अकॉर्डिंग चलेंगे, कुछ इस तरह से। ये देखिए इस तरह से पहले बढ़ते हैं फिर घटते हैं, बढ़ते हैं घटते हैं, इस तरह से चलता है।
तो इसको हम क्या बोलते हैं, आयाम मॉड्यूलित तरंग बोलते हैं। तो ये हो गई हमारी आयाम मॉड्यूलित तरंग। उसके बाद में हम बात करते हैं आवृत्ति मॉड्यूलन के बारे में। आवृत्ति मॉड्यूलन क्या होता है? तो देखिए आवृत्ति मॉड्यूलन, मॉड्यूलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंगों की जो आवृत्ति होती है, फ्रीक्वेंसी, वो मॉड्यूलक सिग्नल के अनुसार परिवर्तित होती है। पहले तो उसके मान के अकॉर्डिंग चेंज हो रही थी, अब सिग्नल के अनुसार बदल रही है। जबकि वाहक तरंगों के अन्य दो प्राचल कौन कौन से हो गए, आयाम और कला, दोनों कैसे रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। देखिए मॉड्यूलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंग की आवृत्ति मॉड्यूलक सिग्नल के अनुसार परिवर्तित की जाती है, जबकि वाहक तरंग के अन्य दो प्राचल कौन कौन से, आयाम तथा कला, ये दोनों कैसे रहते हैं, नियत रहते हैं, जैसा कि आपको इस चित्र में दिख रहा है। तो देखिए ये हमारे पास वाहक तरंग है, इस तरह से ये दिख रही है आपको वाहक तरंगे यहाँ पर, और यह है मॉड्यूलक संकेत। अब इसमें क्या होता है, पहले वाले में तो हमने आयाम बदला था, लेकिन इस बार क्या बदलेगी, इसकी आवृत्ति। तो जहां पर ये जो मॉड्यूलक तरंग का आयाम अधिकतम होता है, वहां पर वाहक तरंगों के जो गैप है वो कैसा हो जाता है, कम हो जाता है। कुछ देखिए यहाँ पर आयाम कम है तो ये तरंगे दूर दूर है। जैसे यहाँ पर तरंग तरंग का आयाम बढ़ता है, इसका इसके जो आयाम है, सॉरी इसके जो बीच की दो तरंग दैर्ध्य है वो कैसी हो जाती है, कम हो जाती है। और जैसे जैसे ये मान बढ़ता है, सॉरी जैसे जैसे आयाम का मान कम होता है, ये तरंगे तरंगों की जो तरंग दैर्ध्य वो बढ़ती जाती है। यहाँ पर देखिए ऋणात्मक रूप से बढ़ रहा है तो ये और ज़्यादा दूर हो गई, और फिर वापस धनात्मक रूप से आयाम बढ़ रहा है तो ये तरंगे पास पास आने लगती है। और फिर से वही प्रोसेस, ये विपरीत दिशा में बढ़ रहा है तो ये तरंगे और दूर दूर हो जाएगी। तो इसे हम बोलते हैं आवृत्ति मॉड्यूलन। अब हमारा तीसरा टॉपिक बचा है कला मॉड्यूलन। कला मॉड्यूलन क्या होता है, तो कला मॉड्यूलन के बारे में पढ़ते हैं। देखिए कला मॉड्यूलन क्या होता है कि मॉड्यूलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंगे की जो कला होती है वो सिग्नल के अनुसार ही चेंज हो जाती है, जिसमें बाकी के दो जो प्राचल है जैसे आयाम और आवृत्ति वो कैसे रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। तो देखिए ये हमारे पास कौन सी है तरंग है, वाहक तरंग है, और ये मॉड्यूलक संकेत है कुछ इस तरह से। इसमें क्या होता है, कला कैसे बदलती है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये क्या है, विपरीत दिशा में चली गई, यहाँ पर ये जो कला है इसकी ये विपरीत दिशा में जा रही है, लेकिन इसकी क्या उसी दिशा में ऊपर से स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर देखिए बाकी सब तो वैसे ही चलेगा, लेकिन जैसे ही इसकी कला चेंज होती है ये वापस उसी कला में स्टार्ट हो जाती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कला चेंज हुई थी ऊपर से स्टार्ट हो गई, यहाँ पर चेंज हुई तो ये फिर से नीचे से स्टार्ट हो गई। क्लियर है मेरी बात? बाकी इसमें ना तो आयाम चेंज होता है ना आवृत्ति चेंज हो जाती है, केवल चेंज क्या होती है, कला चेंज हो जाती है। इसके बाद में ये तो हो गए हमारे मॉड्यूलन के प्रकार। अब हम बात करते हैं कि हमें मॉड्यूलन की आवश्यकता क्यों पड़ी, हमें मॉड्यूलन की आवश्यकता क्यों पड़ी और आवश्यकता मॉड्यूलन की आवश्यकता पड़ी तो हम किस प्रकार से मॉड्यूलन को कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, उन पर बात करते हैं। तो देखिए पहली तो है मॉड्यूलन की आवश्यकता। पहले बात करते हैं एंटीना या एरियल का आकार। जो हमारा एंटीना या एरियल होता है, जिसको हम टावर भी बोलते हैं कभी कभार, उसके आकार को किस प्रकार से निर्धारित किया जाता है, उसका आकार क्या होना चाहिए, किस प्रकार के संकेत उस पर आने चाहिए। तो देखिए संकेत के संचरण के लिए हमें एक एंटीना या एरियल सिग्नल की आवश्यकता होती है, क्योंकि संकेत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजते हैं तो हमें क्या चाहिए, एंटीना या एरियल या टावर चाहिए, जिसका आकार संकेत की तरंग दैर्ध्य के समतुल्य होना चाहिए। संकेत के जो सिग्नल है उसके उस संकेत के जो सिग्नल है उसकी तरंग दैर्ध्य के समतुल्य मतलब उसके लगभग समान होना चाहिए। तो देखिए इसमें यहाँ पर मैंने रेंज भी लिख रखी है, कम से कम लैम्डा अपॉन फोर पाई की कोटि होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए 20 किलोहर्ट्ज आवृत्ति के एक विद्युत चुंबकीय तरंग के लिए तरंग दैर्ध्य कितनी होनी चाहिए, लैम्डा is equals to पंद्रह किलोमीटर है। निसंदेह इतना लंबा एंटीना बनाना संभव नहीं है, इसलिए इसलिए हमारी मूल सूचनाओं को संचरण से पूर्व उच्च या रेडियो आवृत्ति में रूपांतरित करने की आवश्यकता होती है। अब देखिए इतना लंबा हमारे पास एंटीना बनाना संभव नहीं है, तो इसके लिए जो सॉल्यूशन है वो क्या है कि जो हमारी सूचना है या संकेत है उसको उच्च या रेडियो आवृत्ति में रूपांतरित करने की आवश्यकता पड़ती है हमें, ताकि हमारे जो सिग्नल है वो काफ़ी दूरी तक पहुंच सके। उसके बाद में बात करते हैं एंटीना द्वारा प्रभावी शक्ति या विकिरण। एंटीना द्वारा प्रभावी शक्ति या विकिरण मतलब एंटीना की शक्ति कितनी होनी चाहिए। तो देखिए सामान्य एंटीना लंबाई के लिए अल्प तरंग दैर्ध्य या उच्च आवृत्ति संकेतों द्वारा विकिरित शक्ति अधिक होती है। एक बात बता दूं आपको, जो तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति होती है वो एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होती है। अगर तरंग दैर्ध्य बढ़ती है तो आवृत्ति घटती है। यह आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा।
तो देखिए, जो एंटीना की लंबाई है वो अल्प तरंग दैर्ध्य या उच्च आवृत्ति संकेतों के द्वारा विकिरित शक्ति अधिक होती है। अतः दीर्घ तरंग दैर्ध्य के आधार बैंड संकेत से विकिरित शक्ति अल्प होगी। मतलब जिसकी तरंग दैर्ध्य कम होगी उसकी शक्ति कैसी होगी? अधिक। और जिसकी तरंग दैर्ध्य कम है उसकी शक्ति तो अधिक, और जिसकी तरंग दैर्ध्य ज़्यादा है उसकी शक्ति कम होगी। लंबी दूरी तक संचरण के लिए हमें उच्च शक्ति की आवश्यकता होती है। तो देखिए, हमें उच्च शक्ति की आवश्यकता होगी तो इसका मतलब तरंग दैर्ध्य कैसी होनी चाहिए? अल्प होनी चाहिए, और आवृत्ति कैसी होनी चाहिए? उच्च होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं विभिन्न प्रेषित्रों से प्राप्त संकेतों का मिश्रण। तो इनका जो मिश्रण होता है वो क्या होता है? यदि कई लोग एक समय पर बात कर रहे हैं या कई ट्रांसमीटर आधार बैंड सूचना संकेतों के साथ साथ संचरित कर रहे हो तो ये सभी संकेत मिश्रित हो जाते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए कई लोग एक साथ बात कर रहे हैं, एक मान लीजिए दस व्यक्ति एक साथ इकट्ठा हो रहे हैं और दस के दस व्यक्ति एक साथ बोलते हैं, तो हमें किसी भी व्यक्ति की ध्वनि स्पष्ट सुनाई नहीं देती है, उनकी ध्वनि मिश्रित हो जाती है, मिक्स हो जाती है, तथा फिर इन्हें विभेदित करना, करने का कोई तरीका नहीं होता। विभेदित मतलब उसको अलग अलग करने का कोई तरीका नहीं होता। अतः बहुसंप्रेषण संभव नहीं है। यह समस्या भी उच्च आवृत्ति पर संप्रेषण का उपयोग करके दूर होती है। उच्च आवृत्ति संकेत संचरण में प्रत्येक उपभोक्ता को आवृत्ति का एक बैंड उपलब्ध कराया जाता है। इसके लिए क्या होता है, एक बैंड उपलब्ध करवाया जाता है। क्लियर इतनी बात। अब हम बात करते हैं, ये तो थे इसके जो आवश्यकता क्यों पड़ी उसके बारे में। अब हम बात करते हैं आयाम मॉड्यूलन का फॉर्मूला निकालते हैं। आयाम मॉड्यूलन सूचकांक क्या होता है, तो देखिए, देखिए आयाम मॉड्यूलन सूचकांक जो मान हम मान लेते हैं, माना वाहक तरंग है, उसकी जो तरंग समीकरण क्या होगी, C T is equals to A C sine omega C T. और जो संकेत तरंग है उसकी जो समीकरण होगी वो क्या होगी, M T is equals to A M sine omega M T. तो अब जो मॉड्यूलित तरंग होगी, किसकी बात करें, आयाम मॉड्यूलन की, तो इसके आयाम देखिए क्या होंगे। अतः आयाम मॉड्यूलित तरंग की जो समीकरण है वो क्या होगी, C M T is equals to A C plus A M sine omega T. मैंने आपको पहले बताया था कि जो वाहक तरंग है उसके आयाम किसके अकॉर्डिंग बदलते हैं, संकेत तरंग के अकॉर्डिंग बदलते हैं। तो देखिए ये इसके अंदर पूरी की पूरी इंक्लूड हो जाएगी, क्योंकि ये भी तो आयाम है पूरा, ये आयाम इसके, ये जो आयाम है ये इसके अकॉर्डिंग बदलेगा, तो ये इसके अंदर इंक्लूड हो गया।
क्लियर है? तो C M T is equal, यहाँ पर हम ए सी को कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, one plus A M upon A C sine omega M T sine omega C T, या फिर हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं C M T is equals to A C sine omega C T plus M A C sine omega M T sine omega C T. Clear है? यहाँ पर फॉर्मूले से इसको सरल किया गया है। देखिए यहाँ एम क्या है, A M upon A C मॉड्यूलित सूचकांक है। क्लियर है? चूंकि ए साइन बी किसके बराबर होता है, half cos A minus B minus cos A plus B के, ये एक फॉर्मूला है, तो हम इसको इसके अकॉर्डिंग सरल करेंगे। यहाँ पर ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ये भी तो साइन ए साइन बी के अकॉर्डिंग है, तो ये फॉर्मूला यहाँ पर लगाएंगे। तो ये क्या बनेगा, C M T is equals to S C sine omega T, ये तो एज it is आ जाएगा। यहाँ पर इसको सरल करेंगे तो एम ए सी बट्टे दो cos omega C minus omega M T minus, ये माइनस का सिंबल, एम ए सी बट्टे दो cos omega C plus omega M T. तो यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ omega C minus omega M तथा omega C plus omega M क्रमशः निम्न व उच्च पार्श्व आवृत्तियां हैं। कौन सी आवृत्तियां हैं? निम्न। जैसे माइनस का चिन्ह है तो वो तो कौन सी होगी? निम्न आवृत्ति, और प्लस का चिन्ह है तो कौन सी आवृत्ति होगी? उच्च आवृत्ति। आगे देखिए एक नोट है, माना ए मैक्सिमम व ए मिनिमम आयाम मॉड्यूलित तरंग के अधिकतम तथा न्यूनतम आयाम है, अतः आयाम मॉड्यूलन सूचकांक क्या होगा? M is equal to A M upon A C. वो क्या होगा? ए एम है तो ये ए एम कौन सी तरंग है? संकेत तरंग है, और ए सी कौन सी तरंग है? वाहक तरंग का आयाम है। ये दोनों ही आयाम है। तो A maximum minus A minimum, और ये जो है वाहक तरंग, ये क्या हो जाएगी? A maximum plus A minimum हो जाएगी। तो ये फॉर्मूला आप याद रखना, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। अब हम बात करते हैं आयाम मॉड्यूलन तरंगों का प्रेषण एवं अभिग्रहण क्या होता है। तो देखिए, मॉड्यूलित संकेत को यथावत संचरित नहीं किया जा सकता। मतलब यथावत का मतलब है जैसे हमने निकाला है वैसे ही आगे संचरित नहीं कर सकते।
अतः मॉड्यूलेटर को एक शक्ति प्रवर्धक के साथ जोड़ा जाता है। शक्ति प्रवर्धक या एम्पलीफायर बोलते हैं जिसको, शक्ति प्रवर्धक के साथ जोड़ा जाता है जो संकेत को आवश्यक शक्ति प्रदान करता है। संकेत को कैसी शक्ति? आवश्यक, ताकि ये आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक चली जाए। तथा मॉड्यूलित संकेत को उपयुक्त आकार के एंटीना से प्रसारित किया जाता है। जैसे आपको मैं इसका एक एग्जाम्पल बता देता हूँ। मान लीजिए कहीं पर कोई प्रोग्राम हो रहा है, तो वहां पर अब कोई व्यक्ति बोलता है तो उसकी आवाज़ काफ़ी दूर तक नहीं जा पाती, तो हम क्या करते हैं, वहां पर माइक की व्यवस्था करते हैं, माइक लगा दिया जाता है और माइक के साथ में जुड़ा होता है एम्पलीफायर या शक्ति प्रवर्धक जुड़ा होता है। तो जब वो व्यक्ति माइक के सामने बोलता है तो एम्पलीफायर क्या करता है, उसकी आवाज़ को बढ़ाकर उसकी आवाज़ की जो आवृत्ति है उसको बढ़ा देता है, जिससे सभी व्यक्ति के पास में स्पीकर के द्वारा दूर तक आवाज़ पहुंच जाती है। तो देखिए इसको इस डायग्राम के द्वारा समझते हैं। यह हमारे पास सूचना संकेत है, हमने इसको कहां पर भेजा, क्या किया, आयाम मॉड्यूलित किया जो वाहक तरंगों के साथ लगाकर, और ये तरंगें कहां पर जाती है, शक्ति प्रवर्धन मतलब एम्पलीफायर में जाती है, और एम्पलीफायर में जाने के बाद में कहां पर जाती है, संप्रेषी एंटीना के पास, मतलब कहां पर पहुंच जाती है, एंटीना के पास पहुंच जाती है। और फिर आगे ये प्रेषी एंटीना है, इसके बाद में प्रेषी एंटीना से ग्राही एंटीना के पास पहुंचेगा, और ग्राही एंटीना के पास पहुंचने के बाद फिर से ये प्रवर्धित होगा, एम्पलीफाई होगा ये। देखिए आगे इसको समझा रहे हैं। अभी तक तो हमने क्या किया है, जैसे मान लीजिए कोई संकेत संकेत भेजे और आयाम मॉड्यूलित तरंगों पर, वाहक तरंगों पर लगा दिए, पर उसको अध्यारोपित कर दिया, फिर क्या होगा, उसका प्रवर्धन होगा और कहां पर भेज देंगे उसको, संप्रेषी एंटीना के पास। अब आगे देखिए, जो संचरित या प्रसारित सूचना चैनल के संचरण के साथ क्षीण हो जाती है, मतलब क्या हो जाती है, धीरे धीरे क्षीण होने लगती है, कमी होने लगती है इनमें। इसलिए अभिग्राही एंटीना के बाद एक प्रवर्धक तथा संसूचक लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है, प्रवर्धक तथा संसूचक। संसूचक का मतलब जो सूचनाओं का संसूचन करे, उसको अनुभव कर सके, लगाया जाता है। साथ ही सुविधा के लिए वाहक आवृत्ति को प्राय किसी मध्य, मध्य आवृत्ति चरण पर संसूचन से पूर्व निम्न आवृत्ति में बदलते हैं। संसूचित संकेत क्षीण होते हैं, अतः इसका प्रवर्धन आवश्यक है। तो देखिए यहाँ पर यह डायग्राम है, इसके द्वारा इसको समझते हैं। ग्राही एंटीना है, यहाँ पर संकेत हमारे पहुंचेंगे, संप्रेषी एंटीना से कहां पर आएंगे, ग्राही एंटीना पर। यहाँ पर देखिए संप्रेषी एंटीना दिख रहा है आप लोगों को, यहाँ से संकेत कहां पर आएंगे, ग्राही एंटीना पर। अब ग्राही एंटीना से कहां पर आएंगे, प्रवर्धन में, मतलब इसका एम्पलीफिकेशन होगा, इसकी आवृत्ति को बढ़ाया या घटाया जाता है। और फिर आईएफ स्तर पर या मध्य आवृत्ति के जो स्तर है वहां पर आती है और फिर इसका क्या होता है, संसूचन या संसूचक होता है और फिर से इसको प्रवर्धित किया जाता है और फिर इनको बाहर निकाल दिया जाता है। तो यह था हमारा आयाम मॉड्यूलित तरंगों के प्रेषण का प्रेषण एवं अभिग्रहण, कैसे प्रेषित किया जाता है और कैसे इसको अभिग्रहित किया जाता है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन नए वीडियो की पहुंच जाए। धन्यवाद।